नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इंडिया न्यूज के खास प्रोग्राम family guru में। मैं हूं आपके साथ spiritual guru सुनैना और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोमवार की, हाँ जी, कि सोमवार के दिन कौन से ऐसे उपाय करने चाहिए जो बहुत ही आसान हो और जीवन भर बनी रहे महाकाल की कृपा। सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित है। सोमवार के दिन उनकी विशेष पूजा अर्चना की जाती है। कहा जाता है कि भोलेनाथ बहुत भोले हैं और भक्तों के से बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा और उनसे जुड़े कुछ खास उपाय बेहद कारागार माने जाते हैं। पुराणों के अनुसार शिवलिंग पर कुछ खास चीजें चढ़ाने से भोलेनाथ बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं और जीवन में आने वाली सारी बाधाएं दूर करते हैं। अगर आप अपने जीवन में धन संबंधी या किसी अन्य परेशानी का सामना कर रहे हैं तो उसे सोमवार के दिन जरूर करिए। कुछ ऐसे विशेष उपाय हैं जो आप अपनाएंगे तो अपने कष्टों से मुक्ति पाएंगे। तो आइए चलिए मैं बताती हूँ कि सोमवार को कौन से उपाय करने हैं। सोमवार को शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग को गंगा जल अर्पित करें और इसके साथ ही ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से भगवान शिव सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। मंदिर जाकर सोमवार की शाम शिवलिंग को शहद की धारा अर्पित करें। इस उपाय से नौकरी और व्यवसाय से जुड़ी परेशानी से छुटकारा मिलता है। इस चीज का आपको बहुत ध्यान रखना है कि शहद जो है आपने शाम को ही चढ़ाना है। सोमवार के दिन भोलेनाथ को लाल या पीले चंदन का तिलक लगाएं। चंदन शीतल प्रकृति का है, इसलिए इस उपाय से कभी भी घर में धन दौलत की कमी नहीं आती है। सोमवार के दिन भोलेनाथ की आराधना करते समय अक्षत, फूल और नैवेद्य जरूर अर्पित करें। ऐसा करने से शिव शंभु प्रसन्न होंगे और आपकी सभी मनोकामना पूर्ण करेंगे। सोमवार के दिन भोलेनाथ की पूजा के समय शिव रक्षा स्तोत्र का पाठ जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से धन की कमी नहीं रहती और भोलेनाथ की कृपा आप पर सदा बनी रहती है। सोमवार के दिन शाम के समय कच्चे चावल में काले तिल मिलाकर दान करना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि उस उपाय से पितृ दोष का प्रभाव कम हो जाता है और आर्थिक तंगी दूर होती है। दाम्पत्य जीवन में आ रही परेशानियों को दूर करने के लिए सोमवार के दिन शिव मंदिर में रुद्राक्ष का दान करें।
ऐसा करने से कई प्रकार की परेशानियां दूर हो जाती हैं। इसके साथ ही विवाह में आ रही बाधाओं से भी मुक्ति मिलती है। आज के हमारे इस खास वीडियो में बस इतना ही। सोमवार के दिन ये छोटे-छोटे तीन चार उपाय जो मैंने आपको बताए हैं, ये अगर आप करते हैं तो आप देखेंगे कि अगर आपके दाम्पत्य जीवन में कोई प्रॉब्लम्स हैं तो वो दूर हो जाएगी। जिनका विवाह नहीं हो रहा उनका विवाह शीघ्र हो जाएगा। जिनको धन की समस्या आ रही है, जॉब की समस्या आ रही है, उनकी ये समस्या भी दूर हो जाएगी। तो हम अगले वीडियो में अगले वार के साथ और उसके उपाय के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।